हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sneha. Welcome to my channel for you and your child. Last video में मैंने आपसे शेयर किया था Class 9 Admission Test के लिए हिंदी का Syllabus, कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जिससे स्टूडेंट्स को तैयारी कर लेनी चाहिए। इस वीडियो में आपसे शेयर कर रही हूँ Class 9 Admission Test के लिए हिंदी का एक सैम्पल टेस्ट पेपर। इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें क्योंकि इस तरह के सैम्पल टेस्ट पेपर के प्रैक्टिस से आपकी तैयारी बहुत ही अच्छी होगी। और वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करें क्योंकि मेरे चैनल पर आपको क्लास 1 से लेकर 10 तक के Admission Test के अलग-अलग सब्जेक्ट के सैम्पल टेस्ट पेपर मिलेंगे। साथ ही एजुकेशन और स्कूल से रिलेटेड बहुत सारी यूजफुल इन्फॉर्मेशन भी मिलेगी। प्रैक्टिस पेपर में मैंने कोशिश की है जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उससे मैं क्वेश्चंस इंक्लूड करूं। हर क्वेश्चंस के आगे मार्क्स लिखे हुए हैं और ये टोटल टेस्ट पेपर है 30 मार्क्स का। कुछ स्कूल्स में हो सकता है कि सारे क्वेश्चंस आपको मल्टीपल चॉइस मिले, यानी कि क्वेश्चन लिखे होंगे और उसमें 4 ऑप्शंस दिए होंगे और उसमें से जो सही आंसर है उसको आपको टिक करना है। या फिर हो सकता है कि क्वेश्चंस दिए गए हो और खाली जगह दी गई हो और उसमें आपको आंसर्स लिखना हो। तो किसी भी तरह से सवाल पूछा जाए, इंपॉर्टेंट ये है कि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो। पहला क्वेश्चन, निम्नलिखित बहुवैकल्पिक प्रश्नों के सही उत्तर चुनकर लिखिए। ये मल्टीपल चॉइस के सारे क्वेश्चंस हैं एक एक मार्क्स के। पहला क्वेश्चन है, ईला प्रत्यय से बनने वाला शब्द है। उपसर्ग क्या होता है? जो किसी भी शब्द के पहले लगता है और उसका मतलब चेंज करता है, और प्रत्यय होता है शब्द के अंत में जुड़कर एक नया शब्द बनाता है। तो ईला जो प्रत्यय है उससे बनने वाला शब्द कौन सा है? नीली, गीला, चमकीला। उत्तर होगा चमकीला। ईला प्रत्यय का उपयोग गुण दर्शाने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सम उपसर्ग वाला शब्द कौन सा है? किस शब्द में सम उपसर्ग है? स्वयं, सुकर्म, समदर्शी। उत्तर होगा समदर्शी। नेक्स्ट क्वेश्चन, दुर्गम शब्द में उपसर्ग कौन सा है? म, दुर, ग्र। आंसर होगा दुर। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा शब्द भाववाचक संज्ञा है? भाववाचक संज्ञा क्या होता है? जो शब्द पदार्थ के गुण, दोष, अवस्था, धर्म आदि का बोध कराए उसे भाववाचक संज्ञा कहते हैं। ऑप्शन दिए गए हैं बचपन, अपना और स्त्री। इसमें से भाववाचक संज्ञा है बचपन। निम्न में से कौन सा शब्द व्यक्तिवाचक संज्ञा से बना है? ऑप्शन दिए गए हैं बनारसी, अपनापन, आलसी। व्यक्तिवाचक संज्ञा क्या होता है? जो किसी खास व्यक्ति या चीज का नाम हो। यहाँ पर आप देख रहे हैं बनारस एक व्यक्तिवाचक संज्ञा है, किसी शहर का नाम है, और बनारस से बना है बनारसी। तो ये शब्द बनारसी व्यक्तिवाचक संज्ञा से बना हुआ है, तो यही हमारा आंसर होगा। अपनापन एक भाववाचक संज्ञा है और आलसी एक विशेषण है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रत्यूष शब्द का सही संधि विच्छेद क्या है? प्रति प्लस उस, प्रति प्लस उस, प्रत्यय प्लस उस, प्रत्यय प्लस उस।
उत्तर होगा प्रति प्लस ऊस। संधि विच्छेद के टॉपिक पे आप थोड़ा ध्यान दें क्योंकि स्टूडेंट्स के लिए ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग टॉपिक रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है पर्यायवाची शब्द लिखें। तम। तम का मतलब क्या होता है? अंधेरा। तो इसका पर्यायवाची शब्द होगा तमस, अंधियारा। नेक्स्ट शब्द जिसका आपको पर्यायवाची शब्द लिखना है वो है चक्षु। इसका पर्यायवाची शब्द होगा आंख, नेत्र, नयन। अब आपको पर्यायवाची शब्द भी ज़्यादा से ज़्यादा लर्न करना है क्योंकि अगर आपको पता ही नहीं होगा कि तम का मतलब क्या है, चक्षु का मतलब क्या है, तो आप इसका पर्यायवाची भी नहीं लिख पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा युग्म विलोम शब्द नहीं है? युग्म विलोम शब्द मतलब जो एक जोड़े की तरह यूज किया जाता है और दोनों शब्द आपस में विपरीत अर्थ वाले हों। ऑप्शन है रात दिन, धरती आकाश, सूरज चांद। आंसर होगा सूरज चांद। रात दिन और धरती आकाश ये दोनों ही युग्म शब्द है और आपस में अपोजिट मीनिंग रखते हैं, लेकिन सूरज और चांद ये युग्म शब्द तो हैं लेकिन ये विलोम शब्द नहीं है। क्वेश्चन नंबर नाइन, इनमें से कौन सा वाक्य अपादान कारक है? अपादान कारक में हमेशा अलगाव का बोध होता है। तो आप ऑप्शन देखिए, मैं ट्रेन से मुंबई गया, वो घर पर है, श्याम राम से बुद्धिमान है। तो आप देखेंगे तीनों में से पहला जो सेंटेंस है, मैं ट्रेन से मुंबई गया, यहाँ पर एक अलगाव का बोध हो रहा है, तो यही वाक्य अपादान कारक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अपना स्वार्थ पूरा करना का घोतक मुहावरा कौन सा है? कौन सा मुहावरा है जिसका मीनिंग होता है अपना स्वार्थ पूरा करना? अपनी खिचड़ी अलग पकाना, अपना राग अलापना, अपना उल्लू सीधा करना। आंसर होगा अपना उल्लू सीधा करना। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित शब्द के विशेषण लिखिए। मूल्य, मूल्य शब्द का विशेषण क्या होगा? मूल्यवान। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित वाक्यांशों के लिए एक शब्द लिखिए जो दिखाई ना दे। आंसर अदृश्य। सौ वर्षों का समूह। आंसर शताब्दी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित शब्दों के स्त्रीलिंग लिखिए। रूपवान, रूपवती, साधु, साध्वी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित वाक्यों को शुद्ध करके लिखिए। नेहा ने गीत गाई, इसे शुद्ध करके लिखेंगे तो होगा नेहा ने गीत गाया। वह लड़का को बुला लाओ, उस लड़के को बुला लाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन, शुद्ध वर्तनी लिखें। हिंदू शब्द के दो ऑप्शन लिखे गए हैं, करेक्ट स्पेलिंग क्या होगी आप स्क्रीन पे आंसर देख सकते हैं। दूसरा शब्द है आगामी या आगामी, करेक्ट ऑप्शन होगा आगामी। अब आते हैं दूसरे क्वेश्चन पर। ये पत्र लेखन का क्वेश्चन है। छोटे भाई को इंटरनेट का सावधानी पूर्वक प्रयोग करने की सलाह देते हुए पत्र लिखिए अथवा परीक्षा ना देने का कारण बताते हुए प्रधानाचार्य को पत्र लिखिए और पुनः परीक्षा देने का अनुरोध कीजिए। दो ऑप्शन दिए गए हैं और इनमें से किसी एक विषय पर आपको पत्र लिखना है और ये छः मार्क्स का सवाल है। जब भी पत्र लिखें आप उसके पैटर्न पर और सही शब्दों का चुनाव पर ध्यान जरूर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपठित गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़िए और पूछे गए प्रश्नों के सही उत्तर चुनकर लिखिए। ये पाँच मार्क्स का सवाल है जिसमें एक छोटा सा पैराग्राफ दिया गया है और इससे रिलेटेड क्वेश्चंस नीचे दिए गए हैं, उसके आंसर्स आपको करने हैं। वीडियो को आप पॉज करके स्क्रीन पर दिया गया गद्यांश पढ़ सकते हैं और इससे रिलेटेड क्वेश्चंस का आंसर भी देख सकते हैं। आप मेरे चैनल पर अपलोडेड class 9 admission test के मैथ्स, English और Science का भी सैंपल टेस्ट पेपर ज़रूर देखें। साथ ही इन सारे सब्जेक्ट्स के लिए मैंने Syllabus भी शेयर किया हुआ है, वो भी आप देख सकते हैं। प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इस सैंपल टेस्ट पेपर से मैं उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी तरह से आइडिया मिल गया होगा कि किस तरह के सवाल एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। इसी तरह के एजुकेशनल वीडियोस के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video.